Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you.
Good morning dear students and respected parents. आज की अपनी ये फर्स्ट worksheet है मैथमेटिक्स की 7th class के लिए। Uh, अब कुछ वर्कशीट्स ऐसी आ रही हैं जो स्पेसिफिक क्लास के लिए आ रही हैं। एक ऑल टुगेदर आती है कंबाइंड वाली सिक्स, सिक्स टू एट के लिए, और ये क्लास वाइज है जो आज मैथमेटिक्स कवर करेगी। और यहाँ पे फर्स्ट worksheet इस मैथमेटिक्स की है ये, इसलिए फर्स्ट मैथमेटिक्स की इस तरीके से लिखा हुआ है ना। स्टूडेंट नेम यहाँ लिखेंगे, यहाँ क्लास टीचर का नाम लिखेंगे, यहाँ आज डेट हो गई 8 September. और ये मैथ कैसे है, इसमें एक थोड़ी सी कैलकुलेशन है बच्चों के लिए, इंटरेस्टिंग बेस्ड, इंटरेस्ट बेस्ड। तो चलिए करते हैं इसको। आज माँ ने, यहाँ से पढ़िएगा मेरे साथ, आज माँ ने हम दोनों बहनों को कमरे की सफाई करने को कहा। और बच्चों वीडियो को स्किप ना करें, जिससे सिर्फ आपका उद्देश्य क्वेश्चन कर लेना नहीं होना चाहिए, worksheet कर लेना नहीं होना चाहिए, आपका उद्देश्य होना चाहिए आपकी समझ बढ़नी, आपकी समझ बढ़े, इसका प्रयास रखिए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। आज माँ ने हम दोनों बहनों को कमरे की सफाई करने को कहा। दो बच्चियां हैं, दो लड़कियां हैं, उनकी माँ ने उनसे कहा कि आप अपने कमरों की सफाई करो। तो मैंने देखा, किसने देखा? बड़ी वाली ने, इन्होंने। मैंने देखा छोटी बहन की सारी चीज़ें बॉक्स में अवस्थित रखी थी। इस worksheet का इंग्लिश वर्जन भी है और हम उसको भी इसी वीडियो में करेंगे। आपको दोनों देखना चाहिए, जिससे कि आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों अच्छी होती जाएंगी, आपकी वोकेबुलरी मजबूत होती है। छोटी बहन की सारी चीज़ें बॉक्स में अव्यवस्थित थी, अनकेप्ट थी। तो मैंने अपनी छोटी बहन से कहा, आओ देखें आपके बॉक्स में क्या-क्या चीज़ें हैं, इन्हें गिनते हैं और एक सूची बनाते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम। फिर इन लोगों ने क्या-क्या देखा, उसमें ये सारी चीज़ें रखी हुई थी। आंकड़े, आंकड़े मतलब डाटा, तथ्यों का एक संग्रह है। तथ्य मतलब जो बातें होती हैं एग्जैक्ट, उनका एक संग्रह है, उनका एक मतलब एक कंपाइलेशन है, है ना। जैसे कि संख्या, शब्द, माप, अवलोकन या केवल चीज़ों का विवरण। ये मान लीजिए ये सारी चीज़ें क्या बताती हैं कि कौन सी चीज़ कितनी है, कहाँ रखी है, कितनी मात्रा में है, है ना। तो आंकड़े इसी को कहते हैं, आंकड़े इकट्ठे करना। और ये आंकड़े कई प्रकार के हो सकते हैं। कोई संख्या हो सकती है कि 10 है, कोई शब्द हो सकता है कि बहुत है, माप हो सकता है जैसे 5 किलो है, अवलोकन हो सकता है कि अच्छी स्थिति में है या ख़राब स्थिति में है, बढ़ रहा है या घट रहा है, सड़ रहा है या गल रहा है, समझ रहे हैं। या केवल चीज़ों का विवरण या उस चीज़ के बारे में बताया जा सकता है कि ये चीज़ ऐसे ऐसे है। इन्हीं को कहते हैं आंकड़े इकट्ठे इकट्ठे करना। ये आंकड़े भी कई तरीके के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, ठीक है। प्राइमरी मतलब हो गया जो खुद जाके आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। सेकेंडरी हो गया किसी का कलेक्ट किया हुआ डाटा आपने ले लिया और उसका इस्तेमाल कर लिया। जैसे सरकार कई स्कीम लाती है तो उसके लिए भी उसको डाटा चाहिए होती है, समझ रहे हैं। ये बहुत डिटेल में है, आगे पढ़ेंगे। बाकी इस worksheet को करते हैं। तो इसके कुछ और फैक्ट्स हैं उसको देख लेते हैं। अरे वाह, ये तो आंकड़े हैं। उनके पास ये पांच चीज़ें थी, ये गेंद, बैडमिंटन रैकेट, खिलौना, गमले, टोपी, और किसकी कितनी संख्या थी गिनती करके लिखी हुई है, पाँच चार दो चार तीन। अब इसके क्वेश्चंस कर लेते हैं। आप इन्हें बढ़ते क्रम में लिखिए। बढ़ते क्रम मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में, हाँ, Ascending order में। असेंडिंग मतलब होता है कि आगे की तरफ बढ़ना। तो सबसे पहले कौन सा आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद कौन सा आ जाएगा, दो के बाद पहला अक्षर तो तीन ही होता है ना, तीन है यहाँ पे तो तीन है, ये रहा तीन, तीन लिखेंगे। इसको ऐसे करते हैं बच्चों, तीन के बाद पहला अक्षर कौन सा होता है, ऑब्वियसली चार होता है, तो चार लिख देंगे। फिर एक बार चार और है तो दोबारा चार लिख देंगे, और फिर देखते हैं हम क्या है, पाँच है तो पाँच हो जाएगा। तो ये पाँच बार की संख्याएं हो गई और ये हो गया Ascending order. एक होता है डिसेंडिंग ऑर्डर, उसमें क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, मतलब नीचे के, ऊपर वाला बड़ा वाला ऊपर, जैसे पाँच और बाकी चार इस तरीके से नीचे तक, समझ रहे हैं। उस वस्तु का नाम लिखिए जो सबसे अधिक बार है। तो सबसे अधिक बार किसको देखेंगे आप, फाइव, that is ball, गेंद। उस वस्तु का नाम लिखिए जो सबसे कम बार है। सबसे कम बार तीन बार कौन सी है, नहीं दो बार है ना, तीसरे नंबर पे खिलौना। ठीक है बच्चों, अब इसका इंग्लिश वर्जन देखते हैं एक बार, उससे आपकी समझ बढ़ती है, आपकी हिंदी इंग्लिश दोनों अच्छी होती है। आपको दोनों करना चाहिए, दोनों देखना चाहिए, मेरा ये मानना है। तो देखिएगा बच्चों, today our mother told me, today our mother told me and my sister, मेरी बहन को और मुझे आज हमारी मम्मी ने बताया, कहा, क्या कहा, टू क्लीन, साफ करना, सफाई करना, टू क्लीन आवर रूम्स, अपने अपने कमरे साफ करें। I saw my younger sister's things were unkept in box. मैंने देखा, बड़ी बहन कह रही है, मैंने देखा कि मेरी छोटी बहन, यंगर सिस्टर मतलब, यंगर मतलब होता है छोटे, उम्र में छोटे, younger sister's things were unkept in a box, एक बॉक्स में अनकेप्ट थे मतलब इधर उधर फैले थे, अव्यवस्थित से। So I called my sister and asked her, तो मैंने अपनी बहन से कहा, come and look what all things you have in your box, चलो देखते हैं कि आपके बॉक्स में क्या क्या पड़ा है। Let's count them and make a note of them, और उन, चलिए उनको गिनते हैं और उनका एक आंकड़ा बनाते हैं।
तो उनकी एक सूची बनाते हैं। ये सारी चीज़ें हैं, ये आपने देखा ही है। Data is collection of facts such as numbers. Data क्या होता है? कोई भी डाटा मतलब आंकड़ा, वो किस चीज़ का हो सकता है? नंबरों का हो सकता है, जैसे पाँच है, वर्ड्स का हो सकता है, जैसे कम है, ज़्यादा है, बहुत है, ढेर सारा है, समझ रहे हैं? अगर आपसे कोई कहो, कहे कि ढेर सारा है, तो ऑब्वियसली आपके दिमाग में आ जाएगा ना कि that is in a much in the counting, समझ रहे हैं आप? मेजरमेंट्स हो सकता है कि बड़ा है, छोटा है, पाँच किलो है, दस किलो है, पचास मीटर है, सौ मीटर है, इस तरीके का ऑब्जर्वेशन, और just a description of things, और या उसके बारे में कुछ और बातें बताई जा सकती हैं। तो ये होता है डाटा कलेक्शन, डाटा, समझ रहे हैं आप? जैसे आपका डाटा ख़त्म हो जाता है, क्यों ख़त्म हो गया? क्योंकि ये इतना एमबी था, वो भी एक क्या है, वो आंकड़ा है, एक कल, एक रिकॉर्ड है ना कि इतना एमबी था इसलिए ख़त्म हो गया। अगर वो अनलिमिटेड वाला होता तो ख़त्म होता क्या? समझ रहे हैं? आई होप आप समझ रहे हैं, और कमेंट में मुझे बताइएगा कि हाँ सर मुझे समझ में आया। I would be happy to see from you, to hear from you. So thanks guys. आगे देखते हैं, इसके जो कुछ क्वेश्चन हैं उसको कर लेते हैं। देखिएगा, वो wow, this is the data. I hope आप डाटा समझ चुके हैं, ठीक है। They have five things, ball, badminton, rock, racket, toys, planters, गमले and caps. So numbers of the things are like this. Count, uh, ball is 5, 4, 2, 4, 3. You can, uh, see it. And the questions which is related to this worksheet, we will do it. Write the data in the table ascending order. Ascending order मैंने आपको समझाया है हिंदी वाले में, एक बार दोबारा देखिए। जब आप इस तरीके से लिखते हैं बढ़ते क्रम में, एक होता है Ascending order जो चीज़ें बढ़ रही होती है, एक होती है डिसेंडिंग ऑर्डर जो घट रही होती है। तो जब बढ़ते क्रम में लिखते हैं, जैसे कि इधर की तरफ बढ़ेंगे नंबर, तो देखिएगा सबसे पहले कौन सा आएगा Ascending order में, सबसे छोटा वाला आएगा। तो सबसे छोटा क्या है, टू है, ठीक है। उसके बाद थ्री है अपने पास, जस्ट इसके नेक्स्ट तो थ्री ही होगा ना, तो थ्री यहाँ पे है तो हम थ्री लिख देंगे, थ्री। उसके बाद कौन सा है, थ्री के बाद कौन सा होता है, फोर होता है, फोर दो बार है, फोर दो बार लिख देंगे। देन लेफ्ट इज फाइव, जो बचा हुआ है फाइव है। और इस तरीके से आपने इसको लिख दिया Ascending order में। अगर इसी को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना हो तो ये उल्टा हो जाएंगे, पहले पाँच आ जाएगा, फिर चार, और फिर, फिर चार आ जाएगा, फिर तीन, फिर दो। इस तरीके से डिसेंडिंग ऑर्डर होता है, बड़ा नंबर पहले और उससे छोटे क्रम में साथ में आते रहेंगे।
आई होप चीज़ें आपको पसंद आ रही होंगी बच्चों, और मेरे साथ पढ़ के आपको अच्छा लग रहा होगा और ऑब्वियसली लगेगा। मैं इसके लिए प्रयास करता रहूँगा, आपके लिए नई नई चीज़ें लाता रहूँगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। मेरा प्रयास होता है कि आपकी समझ बढ़ाऊँ। Whatever we will learn that would be for forever. So guys, be with learn for forever. My objective is to learn, learn the things in once, so we could not waste our valuable times in repetition of the same things again and again, and we could save our valuable time for, for something new, as we know we have a lot to cover up new things. Uh, third question, uh, second question देखिएगा, write the name of thing which count most. इसमें सबसे ज़्यादा नंबर किस चीज़ के हैं? Write the name of thing which count most, जो सबसे ज़्यादा काउंटिंग करती है, दैट इज बॉल, 5 हियर, देख रहे हैं। And third question is write the name of thing which count least. तो सबसे कम कौन सी नंबर है काउंटिंग, काउंटिंग में, that is toys. Toys is only 2। So this is the overall video guys. बच्चों वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। So thanks for now guys, thanks, stay safe, stay home, take care.